नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है सुमित और आज हम शुरू करने वाले हैं Medieval India यानी कि मध्यकालीन भारत का इतिहास। और मध्यकालीन भारत के इतिहास में हमें क्या-क्या पढ़ना है वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। एक ब्रीफ टाइमलाइन देखेंगे कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपको कवर करने हैं, उन सभी के बारे में हम डिटेल में वीडियोस देखेंगे। लेकिन अभी इसमें हम एक कंटेंट देख लेते हैं कि हमें मध्यकालीन भारत में क्या-क्या पढ़ना है। तो अगर आप UPSC, SSC, रेलवे और वेरियस state PSC exams की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल, तो आपको इस चैनल पे कंटेंट मिल जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि आपने अगर एंशिएंट इंडिया नहीं पढ़ा है तो एंशिएंट इंडिया का जो हिस्ट्री है वो पूरा अपलोड हो चुका है चैनल की प्लेलिस्ट में, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करना है कि मध्यकालीन भारत जो है, Medieval India है, वो कहाँ से शुरू होता है। मध्यकालीन भारत शुरू होता है आपका 700 एडी से। 700 एडी से शुरू होता है। इसको अलग-अलग रूलर से हिसाब से देखा जाए तो कुछ रूलर मान, हिस्टोरियंस मानते हैं कि जब हर्षवर्धन का समय खत्म हो जाता है तो एंशिएंट इंडिया खत्म हो जाता है। उसके बाद का जो इतिहास है उसको हम मध्यकालीन भारत में पढ़ते हैं। कहाँ तक? अठारह सौ सत्तावन तक, जो हमारा पहला रिवोल्ट हुआ था, रिवॉल्यूशन हुआ था आज़ादी के लिए, वहाँ तक का जो इतिहास है उसको मध्यकालीन भारत माना जाता है। लेकिन कुछ हिस्टोरियंस मानते हैं कि जब भारत में पहला इन्वेजन हुआ था अरबों के द्वारा, यानी कि भारत में मुसलमानों का जो पहला अटैक हुआ था सक्सेसफुल, वहां से लेके अठारह सौ सत्तावन तक का जो समय है उसको मानते हैं मध्यकालीन भारत का हिस्सा। तो पहला मुसलमानों का सक्सेसफुल अटैक कब हुआ था? वो हुआ था 712 एडी में। ये किया था मोहम्मद बिन कासिम ने। मोहम्मद बिन कासिम एक 17 साल का सिपाही था, सिपह सालार था, या सिपाही नहीं सेनापति था, जो कि अरब से आया था और इसने सिंध जो प्रांत था आज के टाइम जो पाकिस्तान में है, और मुल्तान यहाँ पे आके अटैक किया था। और ये पहला आक्रमण था जो सक्सेसफुल रहा था भारत में मुस्लिम्स के द्वारा, जो कि अरबों ने किया था। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसका हम अगला वीडियो इसी का पढ़ेंगे। उसके बाद भारत में इस्लाम और सूफिज्म का ग्रोथ होना शुरू हो गया था। अब इस्लाम का जो इतिहास है वो भी मेडाइवल पीरियड से ही लगभग शुरू होता है। जो हिस्ट्री है पूरी इस्लाम की वो उसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, आप जाके देख सकते हैं कि जो मुस्लिम जो इस्लाम धर्म है उसका क्या इतिहास है, उसका राइज कैसे हुआ, कैसे वो दुनिया भर में फैला, वो सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। फिर होते हैं मोहम्मद गजनवी या फिर गजनी के 17 बार भारत में आक्रमण। इसके 17 बार आक्रमण हुए भारत में, 17 बार अटैक किया इसने भारत में, 1000 से लेके 1027 तक, जिसमें भी इसका 16वां आक्रमण सबसे फेमस है जो इसने सोमनाथ के मंदिर पे किया था और खजाना इसने पूरा लूट लिया था, उस मंदिर को तहस नहस कर दिया था। तो इसका जो आक्रमण होते थे मोहम्मद गजनवी के, ये आक्रमण होते थे यहाँ पे शासन करने के लिए नहीं होते थे। इसका मेन उद्देश्य होता था कि यहाँ की जो संपदा है उसको लूटना, क्योंकि भारत को आपको पता है सोने की चिड़िया कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? बहुत ही यहाँ ये धनवान देश था और उस समय ये आता था और यहाँ के जो मंदिर थे स्पेसिफिकली उनको लूट के लेके चला जाता था। तो मोहम्मद गजनवी ने सत्रह बार आक्रमण की। उसके बाद ये तुर्क था, ये जो थे ये अरब, जो अरब शासक थे, उसके बाद ये तुर्कमेनिस्तान से आए थे, इसलिए इनको तुर्क कहा जाता है गजनवी को। इनका मैं मैप के थ्रू आपको बताऊंगा कैसे कैसे आक्रमण हुआ। फिर गौर शासक आया एक मोहम्मद गोरी, इसने 1175 से लेके 1206 तक के बीच में भारत में क्या क्या चीजें करी। ग्यारह सौ पिचहत्तर में पहली बार इसने आक्रमण किए थे, जो पाकिस्तान का जो लाहौर वाला इलाका है वहां पे। लेकिन इसके फेमस दो लड़ाइयाँ हैं, आपको पता है तराइन की जो लड़ाइयाँ हैं, तराइन की लड़ाइयाँ पहली हुई थी ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरी हुई थी ग्यारह सौ बानवे में। ये किसके साथ लड़ाई हुई थी? एक तरफ था मोहम्मद गोरी और दूसरी तरफ चौहान वंश का शासक था पृथ्वीराज चौहान, जिसको पृथ्वीराज तृतीय भी कहा जाता है। तो उसने लड़ाई लड़ी दिल्ली सल्तनत के टाइम, दिल्ली के में अंदर, वो दिल्ली का शासक था, दिल्ली और अजमेर का। तो ग्यारह सौ इक्यानवे में पहली लड़ाई में पृथ्वीराज चौहान जीत गया और ग्यारह सौ बानवे की दूसरी लड़ाई जो हुई तराइन की, उसमें मोहम्मद गोरी जीत गया और यहाँ से भारत में मुस्लिम रूल की शुरुआत होती है। देखो ये जो सिंध में जो लड़ाई लड़ी मोहम्मद बिन कासिम ने, यहाँ पे ये रूल पूरी तरह से कायम नहीं कर पाए। अरब के जो लोग हैं इन्होंने इसको पूरे से, ये ऐसा नहीं कि इन्होंने भारत में रूल शुरू कर दिया था और बहुत अच्छे से इनकी स्टेब्लिशमेंट हो गया था मुस्लिम रूल, ऐसा नहीं हुआ। लेकिन मोहम्मद गोरी ने रूल स्थापित किया। ये खुद नहीं रहा, इसका एक गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसको ये भारत में छोड़ के चला गया। और बारह सौ छह में जब मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद दिल्ली सल्तनत पीरियड शुरू होता है। बारह सौ छह से लेके पंद्रह सौ छब्बीस के बीच का समय को दिल्ली सल्तनत पीरियड कहा जाता है। सल्तनत यानी कि सुल्तान से सल्तनत बना है। यहाँ के जो राजा थे इस समय के दिल्ली के, वो खुद को सुल्तान की उपाधि देते थे ज़्यादातर राजा। वहाँ पे उन राजाओं की शुरुआत होती है बारह सौ छह में और वो पहला राजा होता है कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि गुलाम वंश का शासक होता है। उसके बाद पंद्रह सौ छब्बीस में क्या होता है, मुगल आ जाते हैं और पंद्रह सौ छब्बीस से लेके अठारह सौ सत्तावन तक मुगलों का शासन होता है। और उसके बाद आते हैं इन्हीं के बीच में अराइवल ऑफ यूरोपियंस, जो अलग-अलग यूरोप के जो देश के लोग आते हैं, जिसमें East British East India Company है, उसके अलावा आपको पता है वास्को डी गामा भी आता है, उसके अलावा फ्रेंच, फ्रेंच भी आते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं जिनमें सक्सेस मिलती है सिर्फ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। ठीक है, तो ये सारा है। अठारह सौ सत्तावन तक भी हमें पढ़नी है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, उसके बाद भी उन्नीस सौ सैंतालीस तक पढ़ना है, जो ब्रिटिश क्राउन का जो रूल है उसको पढ़ना है, वो होगा हमारा मॉडर्न इंडिया में। ओके, तो दिल्ली सल्तनत में हमें क्या पढ़ना है बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक। इसके अंदर हमें पढ़नी है पांच डायनेस्टी, जिनमें सबसे पहली है स्लेव डायनेस्टी, जिसका मैंने आपको बताया कुतुबुद्दीन ऐबक से लेके इसके नौ रूलर रहे बलबन तक, और ये सब बारह सौ छह से लेके बारह सौ नब्बे तक इन्होंने शासन किया।
उसके बाद आता है खिलजी डायनेस्टी, जो कि सबसे पावरफुल डायनेस्टी मानी जाती है, और उसका भी एक फेमस रूलर आपने सबने सुना होगा, अलाउद्दीन खिलजी, जो कि सबसे पावरफुल राजा होता है इस दिल्ली सल्तनत पीरियड का। ठीक है, तो इन्होंने शासन किया 1290 से लेके 1320 तक। ज़्यादा समय शासन नहीं किया, लेकिन इन्होंने एरिया को बहुत ज़्यादा एक्सपांड किया, बहुत सारे इन्होंने काम किए, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आता है तुगलक वंश। तुगलक वंश में भी आपने मोहम्मद बिन तुगलक का नाम सुना होगा, जो कि भारत के सल्तनत पीरियड का सबसे योग्य शासक माना जाता है और सबसे पागल भी माना जाता है। तो वो उसका शासन पीरियड जो आता है वो तुगलक वंश में आता है और इन्होंने 1320 से लेके 1414 तक का टाइम में इन्होंने शासन किया। उसके बाद सैयद वंश आता है, एक थोड़े टाइम के लिए इन्होंने शासन किया। उसके बाद आखिरी जो रूलर होते हैं दिल्ली सल्तनत के, वो होते हैं लोदी डायनेस्टी। और आखिरी रूलर जो होता है 1526 में वो होता है इब्राहिम लोदी। और इब्राहिम लोदी के साथ लड़ाई होती है किसकी? बाबर की 1526 में। और वो लड़ाई है पानीपत की पहली लड़ाई, पानीपत की फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526 में लड़ा गया, जिसमें बाबर जीता, क्योंकि इसमें बाबर लेके आया था अपने साथ तोप। ठीक है, तोपों से होने वाली ये पहली लड़ाई थी 1526 में। और उसके बाद बनती है मुगल सल्तनत, मुगल पीरियड शुरू होता है। अब मुगलों को भी हमें दो फेज में पढ़ना है, एक तो ग्रेट मुगल्स हुए और दूसरे हुए जो उसके पोस्ट मुगल्स जिनको बोला जाता है या फिर लेटर मुगल्स जिनको कहा जाता है। तो ग्रेट मुगल्स में जो गिने जाते हैं वो है बाबर से लेके औरंगजेब तक। उसके बाद जो पोस्ट मुगल्स हैं उनमें माना जाता है जो क्या बोलते हैं हमारे पहला जो राजा था इनका, उसको बोल नाम मैं थोड़ा सा मिस कर रहा हूँ, मैं आपको बताऊंगा। बाबर जो है वो है 1526 से लेके 1530 तक इसने शासन किया। उसके बाद बाबर का बेटा हुमायूं, इसने 1530 से लेके 1540 तक शासन किया पहले, लेकिन उसके बाद शेरशाह सूरी ने इसको युद्ध में हरा दिया और भगा दिया 15 साल के लिए। फिर वापस आता है और एक साल के लिए या फिर 7-8 महीने के लिए फिर से शासन करता है और 1556 में इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक, 1556 के बाद 1556 में इसकी मृत्यु के बाद अकबर शासन में आता है। अकबर ने रूल किया 1556 से लेके 1604 तक। ठीक है, 1604 तक इसने शासन किया। फिर आता है अकबर का बेटा जहांगीर, जिसका नाम सलीम से भी आप जानते होंगे। जहांगीर ने रूल किया 1605 से लेके सत्ताईस, सोलह सौ सत्ताईस तक। ठीक, फिर सत्ता, इसके बाद शाहजहां, जिसने बनाया ताजमहल, लाल किला, ये सब बनवाया, इसने 1628 से सोलह सौ अट्ठावन तक शासन किया। और आखिरी जो ग्रेट मुगल राजा हुआ, जिसके साथ आपको पढ़ना होगा आगे जाके, काफ़ी सारे और भी रूलर्स आ जाएंगे औरंगजेब के बाद, इसने सोलह सौ अट्ठावन से लेके 1707 तक रूल किया और साथ में इसकी काफ़ी सारी लड़ाइयाँ हुई मराठों के साथ, जिसमें आपको पता है शिवाजी के साथ लड़ाइयाँ हुई और मराठा जो साम्राज्य है वो भी विस्तृत रूप लेने लग गया। अब औरंगजेब की डेथ के बाद ये जो साम्राज्य है मुगलों का, जो पूरा भारत में फैला हुआ था, ये टूट जाता है हिस्सों में और जो लेटर मुगल्स हैं वो इसको इतना संभाल नहीं पाते हैं। पहला राजा होता है बहादुर शाह प्रथम, जो लेटर मुगल का है, अब याद आ गया। और अंतिम राजा भी बहादुर शाह ही होता है, बहादुर शाह जफर, जो आपने सुना होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जब पार्टिसिपेट किया था तो उसी के, उसी को लीडर माना गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो लीडर माना था लोगों ने, वो बहादुर शाह जफर को माना था। और उसके बाद, उस क्रांति के बाद ये मुगल वंश को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया। जो ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश क्राउन है उसने उसको हटा दिया, एकदम तख्ती से हटा दिया। तो ये थे हमारे मुगल्स जिनके बारे में हमें पढ़ना है। सबका अलग-अलग सेपरेट वीडियो बनेगा क्योंकि सब में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत डिटेलिंग है, बहुत सारे इनके काम हैं और ये ग्रेट रूलर्स हुए हैं क्योंकि इन्होंने पूरे भारत पे शासन किया। अब औरंगजेब के बाद हमें अलग-अलग राजाओं को पढ़ना है, बंगाल को अलग पढ़ना है, महाराष्ट्र को अलग पढ़ना है, साउथ इंडिया को अलग पढ़ना है, क्योंकि ये जो इनका राज्य है वो पूरी तरह से टूट गया था अलग-अलग हिस्सों में, ठीक है। उसके बाद सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह अटैक करता है भारत पे, नादिर शाह का अटैक होता है। फिर बैटल ऑफ प्लासी होता है सत्रह सौ सत्तावन में, आपको पता है ये भी हिस्टोरिकल चीज़ है, जिसमें क्या होता है सत्रह सौ सत्तावन में एक तरफ होता है सिराजुद्दौला बंगाल का जो कि गौर राजा होता है, दूसरी तरफ होता है ईस्ट इंडिया कंपनी, और इन दोनों के बीच की लड़ाई में ईस्ट इंडिया कंपनी पहली बार जीतती है। और उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में किस तरीके से अपनी नींव डाली और पूरे देश पे कब्जा कर लिया, कैसे किया, वो सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। जो ब्रिटिश क्राउन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इनकी पॉलिटिकल रूल देखना है। फिर सत्रह सौ इकसठ में एक इंपॉर्टेंट चीज़ हुई, वो हुई थी पानीपत की तीसरी लड़ाई। पानीपत की तीन लड़ाइयाँ फेमस हैं। पहली मैंने आपको बताया पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी, उसके बाद पंद्रह सौ छप्पन में एक अकबर के साथ और हेमू की लड़ाई होती है, ठीक है। फिर सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई होती है मराठों और अफगान के बीच में, जिसमें बाद ये पेशवाओं का पूरी तरह से एक तरह से अंत हो जाता है और मराठे एक तरह से वीक पड़ जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं इसके बाद। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट घटना थी और बहुत ही खतरनाक युद्ध लड़ा गया था। पानीपत एक मूवी आई थी अभी लेटेस्ट, वो इसी पानीपत की तीसरी लड़ाई के ऊपर बनी है, पहली दो पे नहीं बनी है, तीसरी लड़ाई पे बनी है। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन में आपको पता है फर्स्ट रिवोल्ट ऑफ इंडिपेंडेंस होता है, जो कि इसकी लास्ट घटना है, मध्यकालीन भारत की इतिहास की हमारी आखिरी जो घटना है वो पढ़नी है हमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और इसके आफ्टरमैथ क्या-क्या चीज़ें हुई उनको पढ़ना है हमें मॉडर्न इंडिया के इतिहास में। ओके, तो ये है हमारा कोर्स जो हम पूरा एक बार मैं आपको बता नहीं बता, बता पाया कि औरंगजेब के बाद जो चीज़ें हैं वो बहुत सारी चीज़ें बिखर गई, उनको सेपरेटली अलग-अलग पढ़ना है, तो वो भी हमारे इसी का टॉपिक है, तो उसको हम कवर अलग से करेंगे। तो ये है और इसको हम करेंगे वीडियोज़ के लिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो हम मैं कंटेंट आपको बता रहा हूँ इसको मैं आपको पूरा करा सकूँ। तो thank you so much, have a good day.